और hey good morning everyone, this is Puneet here. आज हम लोग पॉलिटी के कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन को देखेंगे। एमसीक्यू क्वेश्चन के आधार पे ही हम लोग पूरे पॉलिटी के बेसिक कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करेंगे। आपको पता होना चाहिए कि जितने भी बड़े एग्जामिनेशन इंडिया में होते हैं, यूपीएससी, स्टेट पीसीएस, ये सब एग्जामिनेशन में जो है ना कॉन्सेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत सारे पूछे जाते हैं। तो मेरा जो फोकस रहेगा इस पूरे जो जो एमसीक्यू क्वेश्चन कर रहा ना, इसमें जो फोकस रहेगा ना वो रहेगा कि सिर्फ कॉन्सेप्ट को पढ़ा जाए, कॉन्सेप्ट को समझा जाए। जितना भी मुझे नॉलेज है मैं कोशिश करूँगा कि आपको कॉन्सेप्ट समझाऊँ पॉलिटी का, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन का। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं और देखते हैं एमसीक्यू क्वेश्चन। जो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है वो है कि सर कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है। सबसे पहला तो यही क्वेश्चन, हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ रहे हैं तो सबसे फर्स्ट तो ये जानना चाहिए कि सर कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो है हमारे यूपीएससी एग्जामिनेशन है, स्टेट पीसीएस एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं। आपको पता होना चाहिए कि स्टेट पीसीएस के एग्जामिनेशन है मेंस में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है, ठीक है। तो देखिए कॉन्स्टिट्यूशन का दिया हुआ है ऑप्शन कि it is the supreme rule book of the nation. क्या हमारे देश का ये सुप्रीम रूल बुक होता है? तो यस यस श्योरली ये हमारे देश का ये सबसे बड़ा रूल बुक है। सबसे बड़ा मतलब कि सबसे ऊपर, इससे ऊपर कुछ नहीं होता है। इसीलिए हमने बोला कि ये supreme rule book of the nation है। कह रहा है कि it describe the conception, character and organisation of government. तो यस, ये भी आपको पता होना चाहिए कि कॉन्स्टिट्यूशन ही डिस्क्राइब करता है कि हमारा गवर्नमेंट जो है उसका कॉन्सेप्शन कैसे हुआ, कैसे ये बना, उसका करेक्टर कैसा होगा, उसका नेचर कैसा होगा, उसका ऑर्गेनाइजेशन कैसे होगा, इसके बारे में भी बताता है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन। कह रहा है थर्ड ऑप्शन कह रहा है कि it describe the sovereign power of government. Government के पास कितना पावर होगा और ये पावर को गवर्नमेंट कैसे यूटिलाइज करेगा। तो यस, ये भी सही है, ये भी हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बताता है कि हमारे गवर्नमेंट कैसा होगा, ऑटोक्रेसी तो नहीं होगा, मोनार्की तो नहीं होगा, मतलब कितना गवर्नमेंट के पास पावर होगा और उस पावर को गवर्नमेंट कैसे यूटिलाइज करेगा, इसके बारे में भी हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ही बताता है। तो ये थर्ड ऑप्शन भी सही है। और फोर्थ ऑप्शन कह रहा है कि it is the fundamental and organic law of the land. तो ये भी सही है क्योंकि ये हमारे देश का फंडामेंटल है। फंडामेंटल क्यों बोला सर आपने? इसीलिए मैंने बोला क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट है। फंडामेंटल का मतलब ये होता है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो हमारे देश के लिए, ठीक है, हमारे देश के, हमारे विकास के लिए, हमारे डेवलपमेंट के लिए जो ज़रूरी होता है उसे हम लोग फंडामेंटल बोलते हैं। तो ये फंडामेंटल है। ऑर्गेनिक लॉ क्यों बोला हमने? तो ऑर्गेनिक इसीलिए बोला क्योंकि ये जो है ना समय के साथ बढ़ भी रहा है, ऑर्गेनिज्मिक करेक्टर का है जो इवॉल्व हो रहा है धीरे धीरे टाइम के साथ। तो ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का डिफिनेशन था। आपको पता होना चाहिए कि अगर यही क्वेश्चन मेंस में पूछा जाए तो हम लोग मेंस में यही सब डेफिनेशन को डिस्क्राइब करेंगे। जब नेचर की बात आएगा तो उसे और हम लोग नेचर के बारे में बताएंगे कि हमारा पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट है, कैसे हमारा वो यहाँ जो है सेक्युलरिज्म, हमारे यहाँ सॉवरेन पावर को कैसे हम यूटिलाइज करते हैं, ये सब नेचर के बारे में हम लोग बताएंगे। तो कॉन्स्टिट्यूशन का जो इसका आंसर होगा वो होगा फिफ्थ। कॉन्स्टिट्यूशन आप समझ गए होंगे कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है, ठीक है। अब हम लोग सेकंड क्वेश्चन पे देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन कह रहा है कि एक सौ एक अमेंडमेंट किस चीज़ से रिलेटेड है। तो देखिए वन हंड्रेड वन अमेंडमेंट जो है रिसेंटली सरकार ने किया था एक सौ एक अमेंडमेंट, ये किस चीज़ से रिलेटेड था? रिसेंटली नहीं, आज से पाँच छः साल पहले हुआ था।
तो जो 101 अमेंडमेंट है बताइए किस चीज़ से रिलेटेड है? क्या ये जीएसटी से रिलेटेड है या ईडब्ल्यूएस से रिलेटेड है या फिर बांग्लादेश और इंडिया के बीच में जो बाउंड्री का डिस्प्यूट था उसे हमने सॉल्व किया था, कुछ विलेजेस को दे करके ट्रांसफ़र करके म्यूचुअल ट्रांसफ़र किया था, कुछ विलेजेस उसका मुझे मिला और हमने उसे दिया, तो क्या उसके बारे में बताता है? या फिर थर्ड फोर्थ ऑप्शन का आ रहा है कि एंग्लो इंडियन का जो लोकसभा में सीट होता था, दो सीट होता था एंग्लो इंडियन का, ठीक है, तो ये सीट को सरकार ने रिमूव कर दिया। एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के लिए लोकसभा में जो दो सीट होता था सरकार ने उसे हटा दिया। और साथ ही साथ आपको पता होना चाहिए कि 10 साल के लिए एक्सटेंड कर दिया है एस सी एस टी का जो रिजर्वेशन होता था लोकसभा और स्टेट असेंबली के सीट में, उसको सरकार ने 10 साल तक एक्सटेंड कर दिया है। तो इसके बारे में बताते हैं। तो याद रखिए कि जो 101 अमेंडमेंट है ना, 101 अमेंडमेंट जो हुआ था वो बताता है जीएसटी के बारे में। कैसे याद करेंगे सर? तो देखिए 101 है, ये कितना है 101। आप बताइए कि जीएसटी का मतलब क्या होता है? वन नेशन वन टैक्स। तो देखिए इसमें भी वन वन बहुत आ रहा है ना, तो इस तरह से हम लोग याद करेंगे कि जीएसटी 101 अमेंडमेंट के थ्रू आया है। उसके बाद ईडब्ल्यूएस कितना है सर? तो ईडब्ल्यूएस का जो है ना ये 103 अमेंडमेंट, जो 103 अमेंडमेंट हुआ था ना, इसके बारे में बताता है, ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन के थ्रू, रिजर्वेशन के बारे में बताता है। अब रहा सर म्यूचुअल ट्रांसफर इंडिया और बांग्लादेश के बीच में कुछ विलेजेस के हुआ था, ये कौन सा अमेंडमेंट हुआ था सर? तो ये जो अमेंडमेंट था ना mutual transfer between India and Bangladesh के बीच में कुछ विलेजेस का ट्रांसफर हुआ था बाउंड्री डिस्प्यूट को सॉल्व करने के लिए, ये था हमारा 100, मतलब एक सौवां अमेंडमेंट जो था ये बताता था इंडिया और बांग्लादेश के बीच में जो विलेजेस का ट्रांसफर हुआ उसके बारे में। और जो ये हुआ है कि दो एंग्लो इंडियन सीट को हटा दिया गया है लोकसभा से, साथ ही साथ एस टी एस टी का जो रिजर्वेशन होता था लोकसभा में और स्टेट असेंबली में, इसको 10 साल के एक्सटेंड कर दिया। इसमें दो काम हुआ, ये याद रखना है, ठीक है। एक हुआ है कि एंग्लो इंडियन का सीट दो होता था लोकसभा में, उसको ख़त्म कर दिया गया, और साथ ही साथ एस टी एस टी का लोकसभा में और स्टेट असेंबली में कुछ सीट रिजर्व होते थे, उसको 10 साल तक सरकार ने एक्सटेंड कर दिया। तो ये हुआ है हमारा एक सौ चारवां अमेंडमेंट, वन हंड्रेड फोर्थ अमेंडमेंट जो है, वन हंड्रेड फोर्थ, ये अमेंडमेंट में क्या हुआ, दो नॉमिनेटेड सीट होता था एंग्लो इंडियन का लोकसभा में, उसको ख़त्म कर दिया गया और एस टी एस टी का रिजर्वेशन को 10 साल तक बढ़ा करके 2030 तक कर दिया गया है। तो ये हमारा सेकेंड क्वेश्चन था। I hope कि आप लोग को समझ में आ गया होगा। हम लोग थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं कि व्हाट इज कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म। कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का मतलब क्या होता है? तो देखिए क्या है ना, ये भी हमारा जो है बीपीएससी के मेंस में पूछा गया है। ये बीपीएससी मेंस में क्वेश्चन पूछा गया था कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है, जो फर्स्ट क्वेश्चन था, और ये ये क्वेश्चन भी पूछा गया है कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म क्या होता है। तो देखिए कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का मतलब होता है a system having limited government, एक ऐसा सिस्टम जहाँ पे गवर्नमेंट का पावर लिमिटेड हो। ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट जो उसके पास अनरिस्ट्रिक्टेड पावर हो, इतना ज़्यादा पावर हो जाए कि वो सबको एकदम ऑटोक्रेसी की चला चलाने लगे, डिक्टेटरशिप की चला चलाने लगे। तो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का मतलब होता है जहाँ पे जो है सरकार जो लिमिटेड हो, a system having limited government, government के पास उतना ही पावर हो जिससे देश का भला हो सके, ना कि वो पूरा ऑटोक्रेसी की तरह चलाए।
तो ये ऑप्शन सही है, ऑप्शन वन जो है वो करेक्ट है, ये सिस्टम हैविंग लिमिटेड गवर्नमेंट, ठीक है। ऐसे ही डायरेक्ट जो है एमसीक्यू क्वेश्चन में पूछते हैं कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब। ये क्वेश्चन यूपीएससी के प्री में भी पूछा गया था कि ये सिस्टम हैविंग लिमिटेड गवर्नमेंट के बारे में क्वेश्चन था। नेक्स्ट है it means the government provide service to the nation not exploiting the arbitrary and by arbitrary and unrestricted power. इसका मतलब भी यही, देखिए सेम ही हुआ कि इसका मतलब होता है, कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब होता है कि गवर्नमेंट के पास जो वो इतना ही पावर हो कि ताकि उस देश को सर्विस प्रोवाइड करे, न कि अपने रिस्ट्रिक्टेड अनरिस्ट्रिक्टेड पावर का यूज करके एक्सप्लॉइट करना स्टार्ट करे, ठीक है। तो इसका आंसर बोथ होगा one and two. I think आप कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब समझे होंगे। कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब होता है कि एक ऐसा मतलब कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब क्या हुआ कि हमारे देश में सब कुछ कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग चल रहा है, तो दैट मीन्स कॉन्स्टिट्यूशन में है। अगर हम कंपेयर करें कि सब सर बताइए कि किस कंट्री में कॉन्स्टिट्यूशन का कॉन्सेप्ट सबसे ज़्यादा है, तो अगर आपको कहूँगा मैं कि यूएसए लीजिए, आप यूएसए लीजिए, ठीक है, यूके लीजिए, इंडिया लीजिए, ठीक है, और चाइना लीजिए, ठीक है। तो इसमें मैं पूछूंगा कि बताइए इस सब में सबसे ज़्यादा कॉन्स्टिट्यूशन का कॉन्सेप्ट कहाँ पे है, तो देखिए यूएसए में रखिएगा फर्स्ट पे, क्योंकि यहाँ पे सब कुछ कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग होता है, ठीक है। इंडिया को रख, यूके को भी सेकंड पे रखिएगा, इंडिया को थर्ड पे रखिएगा और चाइना को सबसे लास्ट में रखिएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ जो है आर्बिट्री नेचर का है, मतलब यहाँ पे अनरिस्ट्रिक्टेड पावर का यूटिलाइज किया जाता है, पावर का यूज करके जो है लोगों को एक्सप्लॉइट किया जाता है। सरकार के पास बहुत ज़्यादा पावर है, मतलब जहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग सब कुछ हो, जहाँ पे सरकार के पास उतना ही पावर हो जो सरकार देश को सर्विस प्रोवाइड कर सके, ठीक है, उसे ही हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन बोलते हैं, ठीक है। अगर कंपेयरिंग की बात आएगा तो चाइना सब लास्ट में आएगा, पाकिस्तान लास्ट में आएगा, नॉर्थ कोरिया लास्ट में आएगा। अगर टॉप में रखने की बात आएगा तो यूएसए को आप टॉप में रखिएगा, यूके यहाँ पे सब कुछ कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग होता है तो यूके को भी टॉप में रखिएगा, इंडिया को मिड में रखिएगा, ठीक है। यहाँ भी कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग ही सब कुछ होता है, ठीक है। लेकिन कभी-कभी हम लोगों ने देखा है जैसे इमरजेंसी प्रोविजन जो इंदिरा गांधी ने लगाया था, तो वहाँ पे हम लोग को देखा था कि कैसे कुछ पावर का यूटिलाइज सरकार, या फिर आज अगर आज के परिप्रेक्ष्य में देखेंगे तो यहाँ ईडी सीबीआई सब का जो कार्रवाई दिख रहा है या फिर सब बोल रहे हैं, इससे कुछ पता चलता है कि सर कुछ पावर का सरकार जो है गलत इस्तेमाल कर रही है। ऐसा मैं ये नहीं प्रूफ नहीं दे रहा हूँ आपको, ठीक है, ऐसा लग रहा है, ठीक है। तो दैट मीन्स यही इसे ही बोलते हैं हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब हुआ कि सरकार के पास इतना पावर हो कि सरकार देश को सर्विस प्रोवाइड करे, ना कि एक्सप्लॉइट करे, ठीक है। तो ये सिस्टम हैविंग लिमिटेड गवर्नमेंट को ही कॉन्स्टिट्यूशन बोलते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब ये भी होता है कि government provide service to the nation not exploiting by the arbitrary and unrestricted power. तो इसका आंसर बोथ वन एंड टू होगा, ठीक है। हम लोग फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं और फोर्थ क्वेश्चन क्वेश्चन कह रहा है कि which of the following are not the organ of government. देखिए हमारा जो गवर्नमेंट होता है ना उसके तीन ऑर्गन होते हैं, एक होता है लेजिस्लेटिव, ठीक है, एक होता है एग्जीक्यूटिव, ठीक है, एग्जीक्यूटिव, और एक जो लास्ट होते हैं वो होते हैं जुडिशियरी। ये हमारे गवर्नमेंट के तीन ऑर्गन होते हैं, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशियरी, ठीक है। क्योंकि सर इस तीनों का काम क्या होता है? देखिए लेजिस्लेटिव का काम है लॉ बनाना। क्योंकि सर लेजिस्लेटिव का मतलब बताइए आप, तो देखिए लेजिस्लेटिव जो होता है ना इसमें हमारा हो गया सेंटर में जो है लोकसभा एंड राज्यसभा, जिसे हम लोग यूनियन लेजिस्लेचर बोलते हैं, लोकसभा एंड राज्यसभा को। जब हम स्टेट में आ जाते हैं ना तो वहाँ भी हम लोग को मिलता है स्टेट लेजिस्लेटिव और लेजिस्लेटिव असेंबली जिसे बोलते हैं, और, और एक होता है लेजिस्लेटिव काउंसिल। तो ये हमारा लेजिस्लेटिव हुआ जिसको हम लोग बोलते हैं architect of the constitution. Architect of the constitution क्यों बोला हमने? इसीलिए बोला क्योंकि ये जो काम करता है ये क्या कर रहा है, लॉ बना रहा है। ये क्या बना रहा है, लॉ बना रहा है। तो लॉ बना रहा है दैट, दैट मीन्स ये कॉन्स्टिट्यूशन का निर्माण कर रहा है, तो इसीलिए हम लोग ने बोला इसे आर्किटेक्ट, ठीक है। उसके बाद एग्जीक्यूटिव क्या करता है, जो लॉ बनाया है ना उसको अवॉइड बाय करवाना है, सबसे फॉलो करवाना है। तो जो लॉ को जो है फॉलो करवाने के लिए जो काम करता है वो एग्जीक्यूटिव होता है। एग्जीक्यूटिव में कौन आता है, तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। अगर आप सेंटर में देखेंगे तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जिसको हम लोग कैबिनेट मिनिस्टर बोलते हैं, तो ये सब होते हैं एग्जीक्यूटिव होते हैं। इसी तरह स्टेट में चले जाइएगा तो चीफ मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर के जितने भी मिनिस्टर होते हैं काउंसिल, जैसे आप स्टेट में देखेंगे तो वहाँ भी एजुकेशन मिनिस्टर मिलेगा आपको, सब मिनिस्ट्री वहाँ भी होता है, तो वो सब भी जो होते हैं स्टेट के काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होते हैं, ठीक है। तो ये सब भी जो स्टेट के होते हैं ये सब भी क्या हुए, एग्जीक्यूटिव हो गए, और ये यूनियन का हो गया, ठीक है। और जुडिशरी का काम तो आप जानते ही होंगे कि हमारे देश में सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, तो ये सभी जो है जुडिशरी, इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है देखते रहना, सब कुछ को वॉच करते रहना कि सब कुछ एज पर कॉन्स्टिट्यूशन हो रहा है कि नहीं, क्योंकि इसके पास देखिए ये तीनों जो है ना एक दूसरे से सेपरेट बॉडी है, मतलब इसे हम लोग बोलते हैं सेपरेशन ऑफ पावर, जिसके बारे में मैं आगे भी डिस्कस करूंगा सेपरेशन ऑफ पावर के बारे में। तो ये हमारे गवर्नमेंट के तीनों ऑर्गन होते हैं, ये तीनों एक दूसरे पे नज़र रखते हैं, तीनों देखते रहते हैं कि कोई गलत तो नहीं कर रहा है। जुडिशरी के पास आप जानते होंगे इतना पावर है कि लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव के द्वारा बनाया गया किसी भी कानून को रद्द कर सकता है जुडिशरी को, अगर लगता है कि ये कानून जो है एज पर कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है, ठीक है। तो आई थिंक आप समझ गए होंगे कि हमारे गवर्नमेंट के तीन ऑर्गन होते हैं, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी। तीनों का मतलब भी आप समझ गए होंगे कि सर लेजिस्लेटिव का मतलब होता है जो कानून बनाता है, और कानून बनाने का अधिकार किसके पास है, तो पार्लियामेंट के पास है, और हमारा और कौन, स्टेट असेंबली के पास है। तो ये दोनों लेजिस्लेटिव होते हैं। एग्जीक्यूटिव का मतलब council of minister and cabinet minister जो होते हैं ये, और जुडिशरी आप जानते हैं कि जितने भी कोर्ट हैं हमारे देश में ये सब जुडिशरी है। तो ये समझ गए, इसका आंसर जो होगा ये तीनों आंसर होगा, इसमें ओनली वन एंड टू दिया नहीं। इसका आंसर सॉरी यहाँ लिखा है कि not organ of the government का कौन सा ऑर्गन नहीं है, तो यहाँ तीनों ऑर्गन है, ठीक है। इसका ऑप्शन थोड़ा गलत है जिससे आप लोग सुधार कर लीजिएगा, ये तीनों गवर्नमेंट का ऑर्गन है, ठीक है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो हमारा कर रहा है कि the upper houses of parliament, हमारे जो पार्लियामेंट का upper house that means Rajya Sabha, किसकी बात हो रही है, तो राज्यसभा के बारे में बात हो रही है। करेक्ट, उसके पास ट्वेल्व नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं, तो यस सही होते हैं, बारह नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं राज्यसभा में, जिसको प्रेसिडेंट जो है नॉमिनेट करते हैं। करेक्ट, वो डिफरेंट फील्ड के होते हैं, यस वो सब अलग अलग फील्ड के होते हैं, कोई आर्ट में होता है, कोई कुछ में होता है, ठीक है। तो कह रहा है कि फाइंड द इनकरेक्ट फील्ड, कह रहा है कि कौन सा इसमें गलत फील्ड है जिसके द्वारा नहीं नॉमिनेटेड होता है।
तो देखिए हमारे जो राज्यसभा होते हैं ना, उसमें बारह मेंबर को प्रेसिडेंट जो है नियुक्त करते हैं, और ये लोग चुनाव के द्वारा नहीं आते हैं, ये लोग कोई चुनाव चुनाव चुन करके नहीं आते, इसीलिए इसे हम लोग इलेक्टेड मेंबर नहीं बोलते हैं। एक होता है इलेक्टेड मेंबर और एक होता है नॉमिनेटेड मेंबर, ठीक है। एक ये लोग नॉमिनेटेड मेंबर है, कौन सा मेंबर है? नॉमिनेटेड, इसे नॉमिनेट किया गया है, ठीक है। तो ये लोग किस किस फील्ड के होते हैं? तो देखिए आर्ट के होते हैं ये लोग, ठीक है, साइंस के भी क्षेत्र के होते हैं, सोशल साइंस के भी होते हैं, लिटरेचर के भी होते हैं, लेकिन कॉर्पोरेटिव सोसाइटी के नहीं होते। ये मैं बता रहा हूँ किसके बारे में, तो राज्यसभा। राज्यसभा में ट्वेल्व मेंबर होते हैं जो ये चार फील्ड के होते हैं, art, science, social science and literature, cooperative society के नहीं होते। लेकिन अगर ये इस क्वेश्चन को मैं चेंज कर दूं और कहूँगा कि देखो सेम टू सेम मैं कहूँगा ये हमारे लेजिस्लेटिव, जो हमारे स्टेट में लेजिस्लेटिव काउंसिल होते हैं वहाँ पे भी ये लोग होते हैं, नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं, ठीक है। वहाँ पे एक या एक, एक ही होते हैं आई थिंक, एक लेजिस्लेटिव लेजिस्लेटिव काउंसिल में एक मेंबर नॉमिनेटेड होते हैं और ये लोग डिफरेंट डिफरेंट फील्ड के होते हैं। तो कहेगा वहाँ पे कौन कौन फील्ड के होते हैं, तो देखो वहाँ पे ये पांचों फील्ड के हो सकते हैं। यही डिफरेंस है लोकसभा, राज्यसभा में और लेजिस्लेटिव काउंसिल में। जो हमारा स्टेट का जो अपर हाउस होता है ना लेजिस्लेटिव काउंसिल, उसमें जो है ये पांचों फील्ड के हो सकते हैं, लेकिन राज्यसभा में केवल ये चार फील्ड के ही होंगे, ठीक है। ये राज्यसभा के लिए केवल चार फील्ड और जो स्टेट का लेजिस्लेटिव काउंसिल है उसके लिए पांचों फील्ड होता है, ठीक है, ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि the lower house of parliament is called. देखिए हमारा जो लोअर हाउस होता है पार्लियामेंट का, तो ये बात किसकी कर रहा है? तो पार्लियामेंट की कर रहा है। तो पार्लियामेंट जो है हमारा, तो पार्लियामेंट में कौन कौन होते हैं? तो आप जानते होंगे कि जो ऊपर वाला हाउस होता है राज्यसभा बोलते हैं, जो लोअर हाउस होते हैं उसे हम लोग लोकसभा बोलते हैं। तो कह रहा है कि लोअर हाउसेज का नाम क्या सब है? तो लोकसभा है, तो यस सर लोकसभा तो बोलते हैं उसे। क्या उसे पॉपुलर हाउस बोलते हैं क्या? उसे हाउस ऑफ पीपुल बोलते हैं क्या? तो यस, ये दोनों भी सही है आंसर, ठीक है। जो लोकसभा होता है ना उसका दूसरा नाम पॉपुलर हाउस भी बोलते हैं, हाउस ऑफ पीपुल भी बोलते हैं। सर क्यों बोलते हैं, आप रीजन भी बताइए मुझे। आप देखिए लोकसभा में कौन लोग बैठे हैं, जो आपको पता होगा ना कि लोकसभा में 543 मेंबर बैठे होते हैं। इस 543 मेंबर क्या कौन होते हैं? जो हमने चुन करके जिसको भेजा है, हमने प्राइम मिनिस्टर का रिसेंट आप देखिए चुनाव होने वाला है, तो ये 543 एमपी होंगे जिसे हम लोग चुन करके भेजेंगे। तो जो ये सभी लोग हैं ना, ये हम ही लोग को तो रिप्रेजेंट कर रहा है ना, हम ही लोग तो भेज रहे हैं, तो ये हम लोग को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसीलिए हमने कहा कि ये हाउस ऑफ पीपुल है। इसमें जो लोग बैठे हुए हैं ना उसको डायरेक्ट जनता बैठा हुआ है, डायरेक्ट जनता तो नहीं बैठ सकता, 150 करोड़ जनसंख्या तो वहाँ नहीं बैठ सकता है, इसीलिए हमने अपना एक रिप्रेजेंटेटिव भेजा, इसीलिए इसे हम लोग बोलते हैं हाउस ऑफ पीपुल। और पॉपुलर क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये पॉपुलर भी होते हैं, हमारा लोकसभा बहुत बड़ा होता है, पॉपुलर होता है, ये हाउस ऑफ पीपुल होता है, यहाँ पे जनता बैठा हुआ है, इसीलिए ये तीनों नाम हम लोग लोअर हाउस को बोलते हैं। क्योंकि सर राज्यसभा का भी कुछ नाम होता है क्या? तो यस, देखिए जो हमारा अपर हाउस होता है ना राज्यसभा, इसका भी नाम है। राज्यसभा में जो आप जानते हैं कि हमारे राज्यसभा में 245 मेंबर है, इसमें से जो है 233 जो मेंबर होते हैं वो चुन करके आते हैं, और जो 12 मेंबर हैं, जस्ट मैंने अभी बताया कि नॉमिनेटेड प्रेसिडेंट जिसको नॉमिनेट करता है, ये इलेक्टेड मेंबर है, जो ये मेंबर है ये इलेक्टेड मेंबर है, और जो हमारा 12 मेंबर है ये नॉमिनेटेड मेंबर है, ठीक है, ये इलेक्टेड है और ये नॉमिनेटेड है। तो जो 233 मेंबर होते हैं ना, ये हर एक स्टेट को रिप्रेजेंटेड करते हैं, स्टेट को, हर एक स्टेट का कुछ कुछ मेंबर। जैसे अगर बिहार की बात करेंगे तो बिहार में जो है केवल 16 सीट है राज्यसभा का, मतलब कि हम बिहार से केवल 16 लोग जो है एज ए एमपी बन करके कहाँ बैठ सकते हैं, राज्यसभा में बैठ सकते हैं। तो ये स्टेट को रिप्रेजेंट करता है, ये जो 16% है ना वो बिहार स्टेट को रिप्रेजेंट करता है। इसीलिए हम लोग राज्यसभा को बोलते हैं काउंसिल ऑफ स्टेट। क्या बोलते हैं? काउंसिल ऑफ स्टेट, मतलब ये स्टेट का काउंसिल है जहाँ पे स्टेट का रिप्रेजेंटेटिव बैठा है। आई थिंक आप समझ गए होंगे कि लोअर हाउसेज का क्या सब नाम होता है और अपर हाउसेज का क्या सब नाम होता है। अब लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि which state does not have the legislative council. कौन सा स्टेट है जहाँ पे लेजिस्लेटिव काउंसिल नहीं है? तो अभी जस्ट मैंने आपको बताया कि देखिए हम जब ऊपर जाएंगे, सेंटर की तरफ जाएंगे, तो सेंटर में मैंने बताया कि एक लोकसभा होता है, एक राज्यसभा होता है। फिर मैंने कहा कि स्टेट जब आ जाओगे आप, राज्य में आ जाओगे, तो यहाँ पे वो भी होते हैं लोकसभा, लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल होते हैं। तो क्वेश्चन यही पूछ रहा है कि किस स्टेट में लेजिस्लेटिव काउंसिल नहीं है। तो देखिए यूपी में लेजिस्लेटिव काउंसिल है, मतलब देखिए हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है ना उसमें जो है दो हाउसेज की बात, बाई कैमरल हाउसेज की बात करता है, मतलब कि दो हाउसेज होगा, मतलब एक लोअर हाउस होगा, एक अपर हाउस होगा। जैसा सेंटर में हम लोग को देखने को मिलता है कि लोकसभा एंड राज्यसभा। उसी तरह स्टेट में भी कुछ स्टेट ऐसे हैं ना जिसके पास बाई कैमरल है, मतलब वहाँ लोअर हाउस भी है, अपर हाउसेज भी, मतलब लोक जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वो भी है, लेजिस्लेटिव काउंसिल भी है, लेकिन कुछ ही स्टेट है, सभी स्टेट के पास ऐसा नहीं है, ठीक है। तो कह रहे किसके पास नहीं है लेजिस्लेटिव काउंसिल, मतलब जो कौन सा स्टेट ऐसा है जिसके पास अपर हाउस नहीं है। यूपी के पास है, हमारे बिहार के पास भी है, महाराष्ट्र के पास भी है, कर्नाटका के पास है, लेकिन वेस्ट बंगाल के पास नहीं है। वेस्ट बंगाल के पास पहले था लेकिन इसे ख़त्म कर दिया गया, ठीक है। तो याद रखना है कि वेस्ट बंगाल के पास नहीं है। और किसी स्टेट के पास है क्या सर? तो यस यस, देखिए एक याद रखिए आंध्र प्रदेश के पास भी है और तेलंगाना, ये दोनों एक दूसरे से अलग हुआ था 2014 में। तो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना ये दोनों के पास भी हैं। कौन? लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, यूपी, बिहार, महाराष्ट्र एंड कर्नाटका के पास है। जम्मू कश्मीर के पास भी होता था लेकिन जम्मू कश्मीर को तो अभी स्टेटहुड की उपाधि है ही नहीं, तो इसीलिए वहाँ पे नहीं है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, ठीक है, लेजिस्लेटिव काउंसिल किस किस स्टेट के पास है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि by which of the following constitutionalism in a nation can be increase, ठीक है। कह रहा है कि कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म को बढ़ाने के लिए क्या करना पड़ेगा। देखिए अभी रिसेंटली हम लोग ने क्वेश्चन पढ़ा कि सर कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म किसे बोलते हैं, ठीक है। अभी हम लोग ने देखा था ना कि कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का मतलब क्या होता है, तो हमने देखा था a limited government, a system having limited government, मतलब जहाँ पे सरकार के पास इतना ही पावर हो कि सरकार जो है देश की सेवा कर सके, ना कि उसका शोषण करे, ठीक है। ये हम लोग ने देखा।
तो कह रहा है कि इसको बढ़ाने के लिए, कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म को स्ट्रेंथन करने के लिए, इंक्रीज के जगह यहाँ स्ट्रेंथन होना चाहिए कि कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म को स्ट्रेंथन करने के लिए हम लोग को क्या सब करना पड़ेगा। तो देखिए, अगर आप देश में चाहते हैं कि सब कुछ कानून के अनुसार से हो, कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग हो, जिसे हम लोग कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म बोलते हैं, इसको अगर बढ़ावा देना है ना, तो कह रहा है कि कौन सा ऑप्शन सही है जिससे बढ़ावा मिलेगा कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म को। कह रहे डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट थी, यस यस, आप देखिए कि सिंपल सा लॉजिक है, अगर डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट रहेगा ना तो सरकार चुन करके आया है, तो चुन करके आया है तो that means वही सरकार आएगी ना जिसको हम लोग ने बनाया है, तो हमको शोषण कैसे करेंगे, क्योंकि हमने ही तो चूज करके भेजा है ना। तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होने से कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म को बढ़ावा मिलता है। अगर जुडिशियरी इंपॉर्टेंट, अगर जुडिशियरी इंडिपेंडेंट होता है, ठीक है, प्रोएक्टिव होता है, अगर जुडिशियरी मानिए कि जुडिशियरी बहुत ज़्यादा एक्टिव है, साथ ही साथ इंडिपेंडेंट है, उसको कहीं से कोई प्रेशर नहीं दे रहा है कि सर अपना जो है जो जजमेंट है उसको बदल दीजिए। तो अगर जुडिशियरी भी इंडिपेंडेंट रहता है ना, तो इससे हमारे देश में कानून सुरक्षित रहता है, कॉन्स्टिट्यूशन सुरक्षित रहता है, जिसे हम लोग कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म बोलते हैं। अगर अपोजिशन जो है ये रिस्पॉन्सिबल हो और साथ ही साथ अपोजिशन मजबूत हो, अगर अपोजिशन मजबूत रहता है ना, इससे भी हमारा जो है देश में कानून बचा हुआ रहता है, कॉन्स्टिट्यूशन बचा रहता है, जिसे हम लोग कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म बोलते हैं। तो ये भी सही है। कह रहा है कि सेपरेशन ऑफ पावर भी हो, पावर का भी सेपरेशन हो। अभी जस्ट मैंने बात किया था सेपरेशन ऑफ पावर के बारे में, मैंने बताया था कि गवर्नमेंट के तीन ऑर्गन होते हैं, लेजिस्लेटिव होते हैं और क्या सब बताया मैंने, एग्जीक्यूटिव होते हैं और एक बताया हमने क्या, जुडिशियरी होते हैं। अगर ये तीनों ऑर्गन जो गवर्नमेंट का है, ये तीनों अगर अलग अलग रह के काम करेगा तो इससे क्या होगा कि ये तीनों एक दूसरे पे वॉच करेगा, देखेगा कि लेजिस्लेटिव कुछ गलती किया तो तुरंत जुडिशियरी कहेगा कि नो, तुमने ये जो कानून बनाया ये गलत है, इसको हम ख़त्म करते हैं। तो देख रहे हैं ना, अगर ये तीनों अलग अलग रहेगा ना तो इससे क्या होगा कि हमारे देश में कानून की रक्षा होगी, कॉन्स्टिट्यूशन की रक्षा होगी। अगर मानिए कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने कोई ऐसा कानून बनाया जो गलत है, तो तुरंत अगर जुडिशरी को लगेगा कि ये गलत है, कॉन्स्टिट्यूशन को अकॉर्डिंग नहीं है, तो उसे ख़त्म कर देगा। तो इसीलिए सेपरेशन ऑफ पावर का होना भी बहुत ज़रूरी है। आपको पता होना चाहिए कि फ्रेंच का एक फिलोसफर था जो सेपरेशन ऑफ पावर का कॉन्सेप्ट दिया था, मॉन्टेस्क्यू कुछ नाम था उसका, ठीक है, सेपरेशन ऑफ पावर का। तो ये याद रखना है कि कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म को बढ़ाने के लिए डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होना चाहिए, इंडिपेंडेंट जुडिशियरी होना चाहिए, रिस्पॉन्सिबल ऑपोजिशन होना चाहिए, सेपरेशन ऑफ पावर होना चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ और भी आप कह सकते हैं कि सर रिस्पॉन्सिबल मीडिया भी होना चाहिए, ठीक है। तो ये सब होना चाहिए, ठीक है, जिससे हमारे देश में कॉन्स्टिट्यूशन की रक्षा होती है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म बोलते हैं, ठीक है। अगर देश कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग चल रहा है तो उसे ही हम लोग कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म बोलते हैं और उसको बढ़ाने के लिए सभी चीज़ें जरूरी हैं, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कह रहा है कि to pass a bill, parliament को एक बिल को पास करने के लिए एक मेजोरिटी का जरूरत होता है। आप जानते होंगे कि पार्लियामेंट में कोई भी बिल जो पास होता है ना, तो उसके लिए मेजोरिटी का जरूरत होता है। तो कह रहा है कि इनमें से बताइए कि कौन सा इफेक्टिव मेजोरिटी है। देखिए मेजोरिटी जो है ना, किसी बिल को पास करने के लिए बहुत सारे मेजोरिटी की जरूरत पड़ती है। एक होता है सिंपल मेजोरिटी। क्या होता है एक सिंपल मेजोरिटी? कहोगे सर सिंपल मेजोरिटी क्या होता है? तो देखिए सिंपल मेजोरिटी जो होता है ना, देखिए वो लिखा है ग्रेटर देन 50% टोटल मेंबर्स, तो ये नहीं।
ये जो है ना, ये है सिंपल मेजोरिटी। जो सेकेंड नंबर है इसको बोलते हैं सिंपल मेजोरिटी, ठीक है। सेकेंड नंबर को क्या बोलते हैं हम लोग? Simple majority. इसमें क्या होता है कि जितने लोग पार्लियामेंट में प्रेजेंट है, जितने लोग प्रेजेंट है और जो लोग वोट देना चाहते हैं, अगर वो लोग जितने भी लोग वोट देंगे, अगर उसके फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा हो जाएगा ना, तो उसे हम लोग कहेंगे कि ये सिंपल मेजोरिटी हुआ, कि नहीं आया समझ। उसके बाद क्या होता है, एक होता है एब्सोल्यूट मेजोरिटी। एब्सोल्यूट मेजोरिटी का डिफिनेशन है तीन number, greater than fifty percent of total membership of that house. मतलब देखिए इस दोनों में क्या अंतर है। मैंने क्या बोला कि जब मैंने सिंपल मेजोरिटी में बोला कि जितने लोग वोट दे रहे हैं केवल उसका फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा होना चाहिए। मानिए कि हाँ पार्लियामेंट में पाँच सौ तैंतालीस सीट है, लोकसभा में पाँच सौ तैंतालीस सीट है, पाँच सौ तैंतालीस में केवल पाँच सौ लोग आए हैं, ठीक है, और पाँच सौ लेके वोट देना चाहते हैं, तो पाँच सौ के आधा से ज़्यादा हो गया तो सिंपल मेजोरिटी, वो बिल पास हो जाएगा सिंपल मेजोरिटी से, अगर ढाई सौ से ज़्यादा वोट आ गया उसके पक्ष में, उस बिल के पक्ष में तो। लेकिन जो एब्सोल्यूट मेजोरिटी है ना, वो बोलता है नहीं भाई, कितना भी लोग प्रेजेंट है उससे नहीं मतलब है हमको, जितना उस हाउस का कैपेसिटी है, दैट मीन फाइव फोर्टी थ्री, तो फाइव फोर्टी थ्री का अगर आधा से ज़्यादा हो जाता है ना, तो उसे हम लोग बोलते हैं एब्सोल्यूट मेजोरिटी, ठीक है, उससे ज़्यादा होना एब्सोल्यूट मेजोरिटी होता है, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है कि इफेक्टिव मेजोरिटी क्या होता है सर? तो देखिए इफेक्टिव मेजोरिटी का आता है कि देखो भाई टोटल मेंबरशिप जितना हाउस में जितना कैपेसिटी है ना, उसमें से कुछ लोग तो ऐसे भी होंगे ना जिन्होंने रिजाइन दे दिया या जिनका डेथ हो गया। मानिए लोकसभा में पाँच सौ तैंतालीस सीट है, लेकिन पाँच सौ तैंतालीस सीट में से तीन लोग जो है एबसेंट है, एबसेंट नहीं है, वो वैकेंट है, वो सीट खाली है। किस वजह से खाली है? तो सर डेथ हो गया होगा या फिर रिजाइन दे दिया होगा। अब सर अब जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जब तक वोटिंग करवाएगा तब तक वो खाली है, तो तीन लोग खाली है, इसका मतलब फाइव फोर्टी मतलब फाइव हंड्रेड फोर्टी सीट ही अब बचा है, क्योंकि पाँच सौ तैंतालीस में तीन लोग जो है खाली हैं, वो सीट खाली है। इसका आधा से ज़्यादा होना कोई हम लोग इफेक्टिव मेजोरिटी बोलते हैं। जो इसका आंसर कौन सा था? देखिए total membership of that house minus vacancy due to resign death, जो ये फर्स्ट ऑप्शन था ये करेक्ट ऑप्शन था, क्योंकि पचास परसेंट से ज़्यादा होना, लेकिन किसका पचास परसेंट से ज़्यादा होना, तो उस मेंबरशिप ऑफ दैट हाउस से जब हम लोग वैकेंट सीट को जो वैकेंट है उसको अगर माइनस कर देते हैं, उसके फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा अगर हो जाता है तो उसे हम लोग इफेक्टिव मेजोरिटी बोलते हैं। और जो लास्ट ऑप्शन है ना वो स्पेशल मेजोरिटी का डिफिनेशन है कि greater than two by third of the total membership of that house. इसका मतलब क्या हुआ कि देखिए कुछ कुछ बिल ऐसे होते हैं ना जो स्पेशल मेजोरिटी से पास करना पड़ता है। कुछ भी एग्जाम्पल के लिए मैं बताऊं तो जो प्रेसिडेंट का इम्पीचमेंट होता है ना, प्रेसिडेंट को हटाया जाता है ना अपने पद से, अभी तक किसी को नहीं हटाया गया हमारे देश में, कोई भी प्रेसिडेंट को अभी तक नहीं हटाया गया, लेकिन अगर प्रेसिडेंट का इम्पीचमेंट होता है ना तो स्पेशल मेजोरिटी से होता है, ठीक है। तो वही इसी की बात करता है हमारा फोर्थ ऑप्शन। फोर्थ ऑप्शन कह रहा है two by third of the total membership of that house. Two by third आप समझ गए ना, सिक्सटी सेवन परसेंट के अबाउट इतना परसेंट लाना होगा उस हाउस के जितना कैपेसिटी है। जैसे लोकसभा की बात करूँ तो फाइव फोर्टी थ्री, फाइव फोर्टी थ्री का अगर टू बाई थर्ड कोई ला लेता है तो लोकसभा से वो बिल पास हो जाएगा बाय स्पेशल मेजोरिटी। कि नहीं आया समझ।
एक लेकिन एक स्पेशल मेजोरिटी दूसरे तरह का भी होता है। एक स्पेशल मेजोरिटी का आता है कि उस हाउस का जितना कैपेसिटी है उसका टू बाई थर्ड लाना, और एक स्पेशल मेजोरिटी होता है जिसमें बोलता है कि जितने लोग प्रेजेंट है उसका two by two by third लाना, ठीक है। ये दो तरह के होते हैं। देखिए यहाँ मैंने आपको पूरा कॉन्सेप्ट बता दिया एक बिल को पास होने के लिए कितने तरह के मेजोरिटी होते हैं। तो सबसे पहले हमने बताया कि सिंपल मेजोरिटी, फिर हमने बताया कौन सा मेजोरिटी, एब्सोल्यूट मेजोरिटी, उसके बाद मैंने बताया इफेक्टिव मेजोरिटी और बाद में बताया स्पेशल मेजोरिटी। ये चारों जो ऑप्शन है ये चारों का डेफिनेशन है। सिंपल मेजोरिटी की बात करेगा तो सिंपल मेजोरिटी क्या है, दो नंबर। ये जो सिंपल मेजोरिटी का डेफिनेशन है greater than fifty percent of present and voting MP, ठीक है। उसके बाद एब्सोल्यूट मेजोरिटी की बात करेगा तो एब्सोल्यूट मेजोरिटी है कौन सा, तीन नंबर, ये एब्सोल्यूट मेजोरिटी का डेफिनेशन है। और इफेक्टिव मेजोरिटी का डेफिनेशन है एक नंबर और स्पेशल मेजोरिटी का डेफिनेशन है चार नंबर, ठीक है। इस तरह से हम लोगों ने नाइन नंबर क्वेश्चन का देखा कि इफेक्टिव मेजोरिटी का डेफिनेशन जो था इसका आंसर वन था, ठीक है। हम लोग टेन नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है lengthiest constitution of the world है। तो इसका आंसर मैंने आपको बता दिया कि हमारा ही कॉन्स्टिट्यूशन जो है, Indian constitution जो है वर्ल्ड का सबसे लेंथिएस्ट है। क्योंकि सर इसका क्या रीज़न है, इसका रीज़न बताइए। देखिए हमारा जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 आया था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 जो अंग्रेज ने लाया था हमको, ये एक्ट ही इतना बड़ा था ना, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट इतना ज़्यादा बड़ा था, आपको पता होना चाहिए हमारा कॉन्स्टिट्यूशन इससे सेवेंटी परसेंट तक जो है कॉपी पेस्ट किया हुआ है। तो सबसे पहले तो देखिए ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट ही बहुत बड़ा था, ऊपर से हमने इसको कॉपी पेस्ट किया था, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी बड़ा हो गया। तो एक रीज़न ये भी हो सकता है कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन इतना बड़ा किया। और दूसरा रीज़न सर बताइए। तो देखिए हमारे कंट्री को आप ध्यान से देखिए कि हमारा जो कंट्री है वो कितना डाइवर्स है, मतलब कि इसमें कितने तरह के रिलीजन कास्ट रहते हैं, सबके लिए कुछ कुछ काम करना पड़ता है ना सरकार को। हर एक के हर एक के डेवलपमेंट के लिए सरकार को कुछ कुछ काम करना पड़ता है। जैसे एग्जांपल के लिए मैं बताऊं तो देखिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ओबीसी के लिए, एससी के लिए, सबके लिए अलग अलग कमीशन है, उसकी चर्चा की गई है, एसटी के लिए, मतलब हर एक कास्ट के लिए, हर एक रिलीजन के डेवलपमेंट के लिए। माइनॉरिटी की बात करूँ तो देखिए अट्ठाईस नंबर आर्टिकल, तीस उनतीस नंबर आर्टिकल, सब मतलब कि हमारे देश के डाइवर्सिटी के लिए भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सब बात दिया है कि उस डाइवर्सिटी को हम लोग कैसे स्ट्रेंथन करेंगे, ठीक है। एक रीज़न ये भी कि हमारा देश इतना डाइवर्स है तो उसके डेवलपमेंट के लिए उसमें कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत कुछ लिखा गया है। और क्या रीज़न दे सकते हैं सर हमारा कॉन्स्टिट्यूशन इतना बड़ा होने का? तो और भी रीज़न है, जैसे देख सकते हैं कि हमारा फंडामेंटल राइट फंडामेंटल राइट है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्या है, फंडामेंटल राइट पार्ट थ्री में डिस्कस होता है। तो आप ध्यान से देखिए कि पार्ट थ्री में फंडामेंटल राइट भी डिस्कस होता है और साथ ही साथ जो है ना इस फंडामेंटल राइट का लिमिट, मतलब जो एक रिस्ट्रिक्शन लगा है, हर एक फंडामेंटल राइट पे रिस्ट्रिक्शन भी लगा हुआ है। एग्जाम्पल के लिए मैं बताऊं कि हम लोग को बोलने का आज़ादी है, आर्टिकल नाइनटीन के अंदर जो है हम लोग बोलने का आज़ादी, लेकिन उस बोलने की आज़ादी से आप दूसरे को नहीं नुकसान पहुंचाना है। तो मतलब कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल राइट तो लिखे ही हुए हैं, साथ ही साथ उसका रिस्ट्रिक्शन भी लिखा हुआ है कि कैसे रिस्ट्रिक्ट करना है उस राइट को, मतलब एब्सोल्यूट नेचर का नहीं है।
तो हमारे ऐसा यूएसए में नहीं होता है। यूएस में आपको आपको पता होना चाहिए केवल फंडामेंटल राइट लिखे हुए हैं, उस पर रिस्ट्रिक्शन लगाना वहाँ जुडिशरी का काम होता है। तो यूएसए से हम कंपेयर कर सकते हैं अगर अपनी कॉन्स्टिट्यूशन को, तो कहेंगे सर ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल राइट है और उसका रिस्ट्रिक्शन भी है, उसको कैसे रिस्ट्रिक्ट किया गया है वो भी लिखा हुआ है। लेकिन ऐसा यूएसए में नहीं है, यूएसए में फंडामेंटल राइट लिया है, लिखा हुआ है बस, और रिस्ट्रिक्शन जो है वहाँ की जुडिशरी तय करता है। एक ये भी एग्जाम्पल हम लोग देख सकते हैं। इस वजह से भी हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है लेंदीएस्ट है। तो lengthiest constitution of the world Indian constitution जो है सबसे बड़ा, सबसे बल्कि है, ठीक है। इस तरह से हम लोग ने टेन क्वेश्चन पॉलिटी का कवर किया और आई होप कि आप लोग को समझ में आओ कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में, पॉलिटी के बारे में। Thank you everyone.